नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं Dimorphotheca osteospermum flower plant का वीडियो, जो कि सीड्स टू फ्लावरिंग अपडेट तक के साथ है। इससे पहले भी मैं आपके साथ पिटुनिया, डहलिया, मैरीगोल्ड, पॉपी फ्लावर, बहुत सारे फ्लावर प्लांट के जो वीडियो हैं सीड टू फ्लावरिंग अपडेट के साथ शेयर कर चुका हूं। यदि आप उन वीडियो को देखना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सभी वीडियो के लिंक मिल जाएंगे। तो आप दोस्तों देख सकते हैं ये हैं osteospermum के एकदम बढ़िया हेल्दी सीड, और इन सीड को मैंने लास्ट ईयर अपने खुद के Dimorphotheca फ्लावर प्लांट से कलेक्ट किया था। कैसे सीड कलेक्ट करते हैं वह वीडियो आपको जल्दी ही मिलेगा। दोस्तों Dimorphotheca osteospermum को हमारे यहाँ पर लोकल भाषा में कुसमुस फ्लावर बोलते हैं। Osteospermum फ्लावर प्लांट का सीड आप सीडलिंग ट्रे में लगा सकते हैं या फिर किसी भी चार से पाँच इंच की गहराई वाले पोट में लगा सकते हैं, फिर मेरी तरह एक दो ढाई इंच की गहराई वाले मीडियम साइज के पोट में लगा सकते हैं। दोस्तों पोट में आपने ड्रेनेज होल ज़रूर बनाना है या फिर सीडलिंग ट्रे का यूज करते हैं तो उसमें भी ड्रेनेज होल ज़रूर होना चाहिए। मिट्टी की बात करूँ तो इसमें दोस्तों मैंने सैंड, कोकोपीट और वर्मी कंपोस्ट तीनों को मैंने बराबर मात्रा में लिया है। Osteospermum का जो सीड रहता है दोस्तों बड़ी ही आसानी से उग जाता है। इसको आपने जो है 25 डिग्री सेल्सियस के नीचे के तापमान में ही ग्रो करना है, जब 25 से नीचे का नाइट टेम्परेचर होने लगे आपके यहाँ पर। दिन में चाहे तीस हो बत्तीस हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको जो है पार्शियल सन में या फिर ग्रीन नेट के नीचे सीड को ग्रो करना है। अगर 20 से नीचे का टेम्परेचर है, 20 डिग्री सेल्सियस से नीचे का टेम्परेचर है, तो आपने फुल डे की सनलाइट वाले स्थान पर ही सीडलिंग ट्रे को रखकर जो है सीड ग्रो करना है। अगर आप ज़्यादा शेडेड प्लेस में ग्रो करेंगे तो प्लांट लेजी हो जाएंगे, लंबे हो जाएंगे और कुछ समय बाद वह नीचे गिर जाएंगे और मर जाएंगे। तो इस तरह से आपने सीड को मिट्टी के ऊपर बिखेरने के बाद सीड को मिट्टी से कवर करना है। ज़्यादा मोटी लेयर से नहीं करना है, पतली लेयर से करना है। सीड कवर करने के बाद आपने भरपूर मात्रा में जो है पानी देना है और प्लांट पोट को जो है 20 डिग्री सेल्सियस नीचे के टेम्परेचर में फुल डे की सनलाइट वाले स्थान पर रख देना है। अगर जो है 30 के आसपास है तो ग्रीन नेट के नीचे रखें या पार्शियल सन में रखें। और मिट्टी में हमेशा मॉइस्चर को मेंटेन रखें, कभी भी पूरी तरह से टॉप सॉइल को ड्राई नहीं होने देना है। दोस्तों पांचवा दिन है और आप पांचवें दिन के अपडेट में देख सकते हैं Dimorphotheca फ्लावर प्लांट के जो सीड हैं वह जर्मिनेट होकर बाहर निकलना शुरू हो गए हैं। और यदि टेम्परेचर 15 से नीचे का है तो 5 की जगह 10 दिन का समय भी लग सकता है सीड को जर्मिनेट होकर बाहर निकलने में। ये है दोस्तों नौवें दिन का अपडेट। नाइन्थ डेज में आप देख सकते हैं हमारे osteospermum फ्लावर प्लांट की सैपलिंग्स में जो है ट्यू लीव्स आना शुरू हो गई हैं। दोस्तों 37 डेज कंप्लीट हो चुके हैं और अभी आप देख सकते हैं हमारी osteospermum फ्लावर प्लांट की सैपलिंग्स जो हैं वह ट्रांसप्लांटेशन के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। अभी हम इनको जो है ट्रांसप्लांट करेंगे।
Osteospermum flower plant दोस्तों जो है कोई ज़्यादा बड़ा पोट नहीं माँगता है। ये जो है हमारा सात से आठ इंच बड़े पोट में फ्लावर प्लांट जो बड़ी ही आसानी से ग्रोथ करता है और अच्छी फ्लावरिंग देता है। तो यहाँ पर मैं जो हूँ इस प्लास्टिक पोट का यूज कर रहा हूँ, जिसमें आप देख सकते हैं काफ़ी सारे ड्रेनेज होल बने हुए हैं। यदि आप किसी भी अन्य तरह के डिब्बे आदि में अगर लगाते हैं प्लांट तो उसमें कुछ ड्रेनेज होल ज़रूर करें ताकि ओवर वाटरिंग होने पर एक्स्ट्रा पानी आसानी से ड्रेन आउट हो सके और हमारे प्लांट की जड़ें जो हैं सड़े नहीं, प्लांट हमारा मरे नहीं। तो ड्रेनेज होल को बंद करने के लिए मैं जो हूँ यहाँ पर राइस हस्क का यूज कर रहा हूँ, धान के छिलकों का, जिससे कि जो है सिर्फ पानी ड्रेन आउट होगा, ड्रेनेज होल में से जो मिट्टी है वह बाहर नहीं निकलेगी। सैपलिंग प्लांट्स को लगाने के लिए मैंने जो अभी मिट्टी तैयार की इसमें नॉर्मल गार्डन सॉइल, सैंड और वर्मी कंपोस्ट तीनों को मैंने बराबर मात्रा में लिया है। या फिर आप 50% गार्डन सॉइल के साथ 50% वर्मी कंपोस्ट भी लेकर मिट्टी तैयार कर सकते हैं Osteospermum फ्लावर प्लांट को लगाने के लिए। Dimorpotheca फ्लावर प्लांट की सैपलिंग्स को निकालते समय आपने पहले पानी डालना है और नीचे से पकड़कर ऊपर की तरफ खींचना है। तो आप देख सकते हैं आसानी से जो सैपलिंग प्लांट निकल आएगा। काफ़ी अच्छे से Dimorpotheca फ्लावर प्लांट की जो सैपलिंग्स हैं इनमें रूट बनी हुई है। कुसमुस की सैपलिंग आपने इस तरह से गड्ढा करना है और उस गड्ढे में रूट वाले पार्ट को दबा देना है। इस तरह से आपने सैपलिंग प्लांट को लगाना है। भरपूर मात्रा में पानी देने के बाद पोट को आपने 20 डिग्री सेल्सियस के नीचे के टेम्परेचर में फुल डे की सनलाइट वाले स्थान पर ही रखना है। कोई शेडेड प्लेस पर नहीं रखना है, कोई पार्शियल सन में नहीं रखना है। आपको ध्यान बस इतना रखना है कि नेक्स्ट टाइम पानी आपने टॉप सॉइल के ड्राई होने पर देना है। यदि आपने पहले ही पानी दे दिया, ज़्यादा मॉइस्चर को मेंटेन रखा पोट में, तो प्लांट की रूट सड़ जाएंगी और प्लांट नीचे गिर के मर जाएगा। सैपलिंग प्लांट ट्रांसप्लांट किए हुए 21 दिन कंप्लीट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं प्लांट काफ़ी बड़ा हो गया है और हेल्दी भी हो गया है। तो इस दौरान हमने क्या केयर करनी है, जो भी खरपतवार उगे मिट्टी में उसको हमने निकालना है और जो भी पत्ते मिट्टी में टच हो रहे हों उनको हमने हटा देना है। एकदम जो है प्लांट को मिट्टी से ऊपर रखना है, कोई भी पत्ता मिट्टी में टच नहीं होने देना है। ट्रांसप्लांटेशन के 45 दिन के बाद का यह सेकंड अपडेट है। अभी आप देख सकते हैं हमारे Dimorpotheca फ्लावर प्लांट में जो है काफ़ी सारे बर्ड्स आ चुके हैं और कुछ बर्ड्स जो है खिलने के लिए तैयार हैं। अभी आप दोस्तों देख सकते हैं हमारा कुसमुस फ्लावर प्लांट कितने अधिक फूलों से भरा हुआ है। ये प्लांट दोस्तों एक बेहतरीन विंटर सीजन का प्लांट है जो कि काफ़ी अधिक क्वांटिटी में फ्लावरिंग करता है और लगातार फ्लावरिंग करता है। जब एक बार यह शुरू कर देता है और एक साथ जो है काफ़ी सारे इसके फ्लावर ब्लूम होते हैं जो कि देखने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। और लगातार ये जो नीचे से आप देख सकते हैं बहुत सारी कलियां जो है बना रहा है और ये इसी तरह से कलियां बनाता रहता है, लगातार खिलता रहता है। तो ये प्लांट आपको दोस्तों ज़रूर लगाना चाहिए, Osteospermum कुसमुस फ्लावर प्लांट या फिर Dimorpotheca फ्लावर प्लांट, जिस नाम से भी आप जानते हैं, अफ्रीकन डेजी के नाम से, जो भी नाम आप जानते हैं। यदि आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि मेरे सभी वीडियो को नोटिफिकेशन आपको भी मिलते रहे। Thanks for watching, happy gardening.